Hello friends, very good afternoon. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट के कुछ एमसीक्यूज़। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, finance refer to the management of dash through an organisation. Finance refer करता है मैनेजमेंट किस किस मैनेजमेंट को ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू। तो बेसिकली सबसे पहले आपको ये जानना इंपॉर्टेंट है कि फाइनेंस होता क्या है। देखिए फाइनेंस जो है हमारा वो फाइनेंशिंग से रिलेटेड होता है। ये एक प्रोसेस होता है जिससे हम फंड को रेस करते हैं या अपने कैपिटल को रेस करते हैं किसी भी तरीके के एक्सपेंडिचर को करने के लिए। अगर आपको कोई खर्चा करना है तो आपको पैसे की ज़रूरत तो है, फंड की ज़रूरत है। आप बिजनेस के अंदर कोई एक्सपेंडिचर करना चाहते हो, आप बिजनेस सेटअप करना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको फंड और कैपिटल की ज़रूरत पड़ती है। ये एक प्रोसेस होता है जिससे क्या किया जाता है, कई सारे फंड्स को चैनल किया जाता है, चाहे वो किसी फॉर्म में हो, क्रेडिट फॉर्म में हो, लोन फॉर्म में हो या इन्वेस्टेड कैपिटल फॉर्म में हो, हमारी इकोनॉमिक एंटिटीज़ में। और ये हमें ज़्यादा जो ये होता है, ये हमें मोस्ट नीड होता है, इसकी बहुत हमें काफ़ी ज़रूरत होती है, क्योंकि फाइनेंस नहीं होगा तो आप कुछ भी सेटअप नहीं कर पाओगे। आप कुछ लेने जाओगे, आपके पास पैसा ही नहीं है तो आप कैसे लोगे। तो पैसा जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, चाहे बिजनेस रन करना हो आपको, चाहे कुछ भी करना हो, ठीक है। Then आता है, इसके चार ऑप्शंस दिए हुए हैं कि फाइनेंस रेफर करता है मैनेजमेंट ऑफ किस मैनेजमेंट को, फ्लो ऑफ प्रॉफिट, जो भी प्रॉफिट आपने अर्न किया अपने बिजनेस में उसके फ्लो को, फ्लो ऑफ मनी या आपके बिजनेस में कितने मनी है उसके फ्लो को मैनेज करता है, या फ्लो ऑफ कैश। आपके बिजनेस के अंदर देखिए दो फॉर्म में पैसे होते हैं, चाहे कैश फॉर्म में हो चाहे एसेट्स फॉर्म में हो, ठीक है। एसेट्स के भी पैसे होते हैं पर कुछ कैश फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में होता है तो वो हमारा कैश कहलाता है, उसको मैनेज करता है। या फ्लो ऑफ कैपिटल, या फिर जो भी आप कैपिटल आ रहा है, इन्वेस्ट कर रहे हो, निकाल रहे हो, खर्चा कर रहे हो किसी भी चीज़ के लिए, तो उसके मैनेजमेंट को। तो आंसर हो जाएगा कि finance refer to the management of flow of money, जितना भी पैसा हमारे बिजनेस के अंदर है उसके फ्लो को फाइनेंस मैनेज करता है ऑर्गेनाइजेशन के through. Next question is which decision of the firm are guided by risk return trade off. कौन सा फर्म, कौन सा डिसीजन होता है किसी भी फर्म का जो गाइड करता है रिस्क रिटर्न ट्रेड ऑफ को। अब ये रिस्क रिटर्न ट्रेड ऑफ क्या होता है, ये एक हायर रिस्क होता है जो एसोसिएट करता है कि हमें ग्रेटर प्रोबेबिलिटी होती है, मीन्स कि ज़्यादा ये हमारी एक थिंकिंग होती है, प्रोबेबिलिटी होती है कि हमें हायर रिटर्न होगा और लोअर रिस्क होगा with a greater probability of small, जब हम किसी इन्वेस्टमेंट डिसीजन को कंसीडर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, लॉजिस्टिक, डिस्ट्रीब्यूशन या फाइनेंशियल या फिर नन ऑफ these. Logistic क्या होता है? लॉजिस्टिक ये होता है जहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन की डिटेल को और इम्प्लीमेंट किया जाता है किसी भी कॉम्प्लेक्स ऑपरेशन, मीन्स कठिन कोई भी प्रक्रिया होगी, ऑपरेशंस होंगे, उसको वहाँ पे इम्प्लीमेंट किया जाता है ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू। Then आता है डिस्ट्रीब्यूशन, आप क्या चीज़ें किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करते हो। Then आता है फाइनेंशियल, ठीक है।
जो भी फाइनेंस से रिलेटेड चीज़ें होती है। तो यहाँ पे आपको कौन सा डिसीजन फर्म का बताता है कि गाइड करता है कि रिस्क रिटर्न ट्रेड ऑफ के बारे में। तो फाइनेंशियल के जो भी फर्म का कोई भी जो फाइनेंशियल होता है वो डिसीजन हमें बताता है कि कितना रिस्क है, कितना रिटर्न है, कितना ट्रेड ऑफ है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा हमारा financial. The next question is the agency problem will occur in the firm. किसी भी बिजनेस फर्म के अंदर कोई एजेंसी प्रॉब्लम आती है, अकर होती है, तो if the goal, अगर वहाँ पे जो गोल है of dash and share holder do not agree, क्या गोल होता है और जो शेयर होल्डर हमारा एग्री नहीं करता है। तो चार ऑप्शन दिए हुए हैं हमारे। पहला है इन्वेस्टर, दूसरा है पब्लिक, तीसरा है मैनेजमेंट और चौथा है नॉन ऑफ these. तो हमारा मैनेजमेंट जो होता है, इन्वेस्टर कौन हुआ? इन्वेस्टर जो हमारे कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। पब्लिक क्या है? जो हमारे सोसाइटी वाले हो गए, हमारे जो भी कंपनी को जिससे अफेक्ट पड़ता है वो पब्लिक हो गए। मैनेजमेंट जो वहाँ पे बिजनेस फर्म के अंदर जो भी मैनेज किया जा रहा है वो मैनेजमेंट का हिस्सा आता है। तो क्या होगा, कोई भी बिजनेस फर्म में अगर कोई एजेंसी प्रॉब्लम अकर होती है तो if the goal of management, अगर गोल ऑफ मैनेजमेंट में किसी तरह की एजेंसी प्रॉब्लम आती है तो शेयर होल्डर क्या करता है, वहाँ पे एग्री नहीं करता है। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, management. Assume the CAPM, C A P M. C A P M क्या है हमारा, कैपिटल एसेट्स प्राइसिंग मॉडल। ये क्या है हमारा, कैपिटल एसेट्स प्राइसिंग मॉडल। अब ये बेसिकली करता क्या है, ये हमारे ये एक आइडियलाइज्ड पोर्ट्रल होता है, ठीक है, कि कैसे हम अपने फाइनेंस मार्केट प्राइस को, सिक्योरिटीज़ को क्या करें यहाँ पे आइडल करें या पोर्ट्रेट करें एंड उसको डिटरमाइन करें, उसको देखें कि हमारी एक्सपेक्टेड रिटर्न क्या हो सकती हैं जिस भी, या फिर हम जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उससे रिलेटेड, ठीक है, वो हमारा सी ए पी एम कहलाता है। You have a stock that has beta 1.5, अगर आपके पास कोई स्टॉक है जिसका बेट है हमारा 1.5 and an expected return will 12%, उसका एक्सपेक्टेड रिटर्न जो है वो 12% है। फ्री रिस्क रेट 3% है, हमारा फ्री रिस्क रेट कितना है, 3% है। तो क्या what must the expected return of the market be, क्या एक्सपेक्टेड रिटर्न होंगे मार्केट के। यहाँ चार ऑप्शन दिया है, 16.5, 6%, 9% और 8%। तो एक्सपेक्टेड रिटर्न हमारा क्या हो जाएगा, 9%। आंसर हो जाएगा हमारा 9%। What capital asset pricing model means कि जो हमारा सी ए पी एम था वो हमारे रिलेशनशिप को एक्सप्लेन करता है कि कैसे हम अपने एसेट्स को प्राइस देंगे, किसके अंदर, कैपिटल मार्केट के अंदर, मनी मार्केट के अंदर, सिक्योरिटी मार्केट के अंदर या पोर्टफोलियो मार्केट के अंदर। कैपिटल मार्केट क्या होता है, ये एक फाइनेंशियल मार्केट होता है जहाँ पे हम लॉन्ग टर्म डेप्ट और इक्विटी को क्या करते हैं, उसकी सिक्योरिटीज़ देखते हैं, ठीक है।
साथ ही साथ उसको बेचना, उसको ख़रीदना, ये सारी चीज़ें देखते हैं। वहाँ पर हम अपने जो भी मनी मार्केट होती है, ठीक है, money market where short term डेप्ट is, वहाँ पे जो भी शॉर्ट टर्म डेप्ट होते हैं हमारे उसको बेचते या खरीदते हैं, ठीक है, वो हमारा कैपिटल मार्केट कहलाता है। कैपिटल मार्केट के अंदर क्या होता है, हमारे सारे जितने भी बॉन्ड्स होते हैं, जितने भी डेप्ट होते हैं, उनको सिक्योरिटीज़ दी जाती है। साथ ही साथ एक्सपेक्टेड रिटर्न और कैपिटल इन्वेस्टमेंट के बारे में भी देखा जाता है, उसको बेचना है या ख़रीदना है। साथ ही साथ जो भी मनी मार्केट हमारे शॉर्ट टर्म डेप्थ होते हैं उनको भी क्या किया जाता है, बेचा और ख़रीदा जाता है। फिर आता है मनी मार्केट। मनी मार्केट क्या होता है, ये एक इकोनॉमी का कंपोनेंट है जो प्रोवाइड करता है हमें शॉर्ट टर्म फंड, ठीक है। ये हमें क्या करता है, शॉर्ट टर्म फंड प्रोवाइड करता है। The money, जो मनी होती है वहाँ पे market, the money market deals, जो हमारी मनी मार्केट होती है वो डील करती है शॉर्ट टर्म लोन से। जनरली जो हमारे एक साल या उससे कम का होता है वो हमारा मनी मार्केट होता है। Then आता है सिक्योरिटी मार्केट। सिक्योरिटी मार्केट एक सिस्टम है इंटरकनेक्शन का बिटवीन ऑल पार्टिसिपेंट, जितने भी हमारे पार्टिसिपेंट्स होंगे उनके बीच के इंटरकनेक्शन का, जो हमें प्रोवाइड करते हैं इफेक्टिव कंडीशन, अच्छे कंडीशन, ताकि हम अपने न्यू कैपिटल को इन अट्रैक्ट कर सके, आकर्षित कर सके। जिसका मतलब है कि हम न्यू सिक्योरिटी को इशू कर रहे हैं, जनरेट कर रहे हैं, ताकि हम उसको ट्रांसफ़र कर सकें, अपने रियल एसेट्स को फाइनेंशियल एसेट्स में बदल सकें, ठीक है। Then आता है पोर्टफोलियो मार्केट। पोर्टफोलियो मार्केट क्या होता है, ये एक थ्योरेटिकल बंडल ऑफ इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, जो इंक्लूड करता है हर तरह के एसेट्स को जो हमारे इन्वेस्टमेंट यूनिवर्स में अवेलेबल है। इन्वे-, मतलब कि इन्वेस्टमेंट की जो दुनिया है उसमें जितने भी हमारे टाइप ऑफ एसेट्स होते हैं उसको जो अवेलेबल है उसको इंक्लूड करता है। साथ ही साथ हर एसेट्स जो जिसका वेट होता है इन प्रपोर्शन हमारे टोटल प्रेजेंस इन मार्केट, उसको क्या करता है वो अपने साथ रखता है। ये हमारा पोर्टफोलियो मार्केट कहलाता है। तो आंसर हो जाएगा हमारा कैपिटल मार्केट। CAPM जो है वो हमारा रिलेशनशिप एक्सप्लेन करता है कि कैसे एसेट्स को प्राइस किया जाएगा कैपिटल मार्केट के अंदर, क्योंकि ये जो होता है हमारे लॉन्ग टर्म डेप्ट, इक्विटी, इन सबको सिक्योरिटीज़ भी प्रोवाइड करता है और उसको कैसे बेचा जाए, कैसे सेल किया जाए, कैसे ख़रीदा जाए। साथ ही साथ जो मनी मार्केट होते हैं उसमें शॉर्ट टर्म डेप्ट को कैसे बेचा जाए और ख़रीदा जाए, ये सारी चीज़ें से डील करता है। तो आंसर हो जाएगा हमारा capital market. The market portfolio has a beta of, जो हमारा मार्केट का पोर्टफोलियो होता है उसका उसका बीटा क्या होता है, minus one point zero, zero, zero point five या वन पॉइंट जीरो। तो आंसर हो जाएगा हमारा one point zero.
The next question is according to the capital assets pricing model, means कि CAPM के according a well diversified portfolio rate of return is a function of, जो हमारा well diversified portfolio rate of return है वो क्या है, एक, ये इंक्लूड करता है वैरायटी ऑफ सिक्योरिटीज़ को। ये पोर्टफोलियो जो होता है ये हमारे कई सारे वैरायटी ऑफ सिक्योरिटीज़ को इंक्लूड करता है, साथ ही साथ वो क्या करता है, हर सिक्योरिटीज़ को, एनी सिक्योरिटीज़ को वेट करता है इन स्मॉल, जो कि छोटे होंगे, क्लोजली अप्रॉक्सीमेट होंगे, ठीक है। जो सिस्टमेटिक रिस्क हमारा ओवरऑल मार्केट में होता है या अनसिस्टमेटिक रिस्क जो हमारा होता है उन सब की जो है सिक्योरिटी देखता है by diversified out of the portfolio, portfolio के डाइवर्सिफाइड आउट जा करके, ठीक है। तो ये हमारा कहलाता है well diversified portfolio rate of return. ये फंक्शन होता है किसका, मार्केट रिस्क का, कि मार्केट में कितना रिस्क है, अनसिस्टमेटिक रिस्क कितना अनसिस्टमेटिक रिस्क है, या यूनिक रिस्क अनोखा रिस्क, या री इन्वेस्टमेंट रिस्क मीन्स कि जो भी आप दोबारा री इन्वेस्ट करते हो। तो मार्केट रिस्क क्या होता है, ये एक risk of loss in position होता है किसी पोजीशन पे जो अराइज करता है from the movement in market. अगर मार्केट के अंदर कोई मूवमेंट होती है तब आता है, ठीक है। जैसे कि प्राइस एंड वोलेटिलिटी, वोलेटिलिटी, ठीक है, जो हमारा प्राइस और वोलेटिलिटी होती है मीन्स कि वो क्या होता है, फ्लक्चुएट होता रहता है, ठीक है। अगर किसी तरह का मार्केट में मूवमेंट होता है तो इस तरह का मार्केट रिस्क हमारा अकर होता है। नो यूनिक क्लासिफिकेशन, किसी तरह का क्लासिफिकेशन नहीं होता है, या फिर इसके ये डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स को भी रेफर करता है। ये हमारा मार्केट रिस्क कहलाता है। ऑफ मार्केट रिस्क को हमारे अलग-अलग, अलग-अलग एस्पेक्ट को ये क्या करता है, क्लासीफाई करता है। देन आता है अनसिस्टमेटिक रिस्क। ये रिस्क होता है जो कि यूनिक होता है किसी भी स्पेसिफिक कंपनी या इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है, और इसको हम नॉन सिस्टमेटिक रिस्क के नाम से भी जानते हैं, स्पेसिफिक रिस्क के नाम से, या डाइवर्सिफेबल, या फिर रेसिडुअल रिस्क, इसको हम आइडियोसिंक्रेटिक रिस्क भी कहते हैं, ठीक है। यूनिक रिस्क क्या होता है, यूनिक रिस्क जो है हमारा, ये भी हमारा अनसिस्टमेटिक रिस्क की तरह होता है और इसको हम आइडियोसिंक्रेटिक रिस्क भी कहते हैं। देन आता है री इन्वेस्टमेंट रिस्क। ये रिस्क जो होता है वो रेफर करता है पॉसिबिलिटीज़ को, जो भी इन्वेस्टर होते हैं उनकी पॉसिबिलिटीज़ को, जो अनेबल होंगे मीन्स असक्षम होंगे कि वो री इन्वेस्ट कर सके हमारे कैश फ्लो में जो रिसीव्ड हो रही है हमारे इन्वेस्टमेंट से, जैसे कि कूपन और पेमेंट और इंटरेस्ट किसी भी रेट पर जो कि कंपेरेबल होगा हमारे करंट रेट के रिटर्न से, तो वो हमारा रिटर्न री इन्वेस्टमेंट रिस्क के अंडर आता है।
तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? मार्केट रिस्क, क्योंकि कैपिटल एसेट्स प्राइसिंग मॉडल जो होता है ये हमारे well diversified portfolio rate of return के बारे में बताता है और ये फंक्शन होता है हमारे मार्केट रिस्क का, क्योंकि ये हमारे पोजीशन को बताता है कि मार्केट वेरिएबल होता है, अगर उसमें ज़रा सी भी मूवमेंट आती है तो क्या होता है कि वो भी चेंज हो जाता है, ठीक है, उसका प्राइस और वॉलेटिलिटी भी चेंज होता है और मार्केट रिस्क भी आ जाता है। तो आंसर हो जाएगा हमारा मार्केट रिस्क। देन आता है in booming share market the companies are to be selected with beta. अगर मार्केट जो है वो बूम पे है, ठीक है, बढ़ने पे है, ठीक है, इंक्रीज करने पे, ग्रोथ करने पे है, तो क्या हो जाएगा, जो कंपनी है are to be selected with beta, वो जो कंपनी है वो सेलेक्ट होती है बीटा के थ्रू। कैसे? Beta equals to zero, beta is greater than one, beta is smaller than one या beta is equal to one. तो हमारा beta is greater than one हमारा जो हो जाएगा वो कंपनीज हमारी सेलेक्ट करती है। बीटा क्या होता है? ये एक डोमेन होता है किसी भी रियल नंबर का, ठीक है। Risk premium in the capital asset pricing model is given by, जो हमारे रिस्क का प्रीमियम होता है कैपिट कैंप में, सी ए पी, सी एम पी में, वो कैसे गिवन होता है? R F K M minus R F या beta K M minus R F या बीटा के एम। तो हमारा आंसर हो जाएगा beta K M minus R F से, ठीक है। The dash provide an unequivocal statement on the expected return beta relationship for all assets, where the dash implies that relationship hold for all but perhaps a small number of securities. Means कि क्या चीज़ है जो प्रोवाइड करती है अनइक्विवोकल स्टेटमेंट। ये एक वे होता है जैसे हम किसी भी डाउट को छोड़ देते हैं, ठीक है। वो आ, क्या चीज़ है जो प्रोवाइड करती है हमारे अनइक्वल अनइक्विवोकल स्टेटमेंट को on the expected return beta, जो हमारे रिटर्न बीटा का एक्सपेक्टेड होता है कि हमें इतना आएगा, जो कि रिलेशनशिप होता है सारे एसेट्स से, वेयर द डैश, वहाँ पे क्या होता है, इम्प्लाइज करता है, ठीक है, मीन्स कि सूचित करता है वो कि रिलेशनशिप जो है वो होल्ड करता है सारे सबको, फॉर ऑल सबके लिए, but perhaps a small number of securities, वहाँ पे कम नंबर, छोटे नंबर की जो है वो सिक्योरिटीज होंगी। तो क्या क्या हो सकता है, ए पी टी और C A M P. A P T क्या होता है, आर्बिट्रेज प्राइसिंग थ्योरी है, और कैम्प तो जैसा कि आपको पता है कि वो capital, capital asset pricing model होता है। फिर आता है A P T O P M. A P T जो है हमारा अभी आप, आपको बताया गया कि आर्बिट्रेज प्राइसिंग मॉडल है। ओ पी एम जो है वो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है।
सी ए पी एम और ए पी टी, हमारा कैपिटल एसेट्स प्राइसिंग मॉडल या फिर आर्बिट्रेट प्राइसिंग थ्योरी, या फिर सी ए पी एम या ओ पी एम हमारा कैपिटल एसेट्स प्राइसिंग मॉडल या फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। तो हमारा आंसर हो जाएगा क्या, सी ए पी एम और ए पी टी, मीन्स कि the capital asset pricing model provide करता है हमें इक्विवेलेंट स्टेटमेंट को ऑन द एक्सपेक्टेड रिटर्न, ठीक है। ये हमें सी ए पी एम प्रोवाइड करता है और ये बीटा रिलेशनशिप सारे एसेट्स का दिखाता है, जहाँ पे हमको A P T arbitrate pricing theory जो है वो वहाँ पे सूचित की जाती है या लगाई जाती है, इम्प्लेस की जाती है, ताकि हम रिलेशनशिप को होल्ड कर सकें सबकी, but small number of security के साथ, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा हमारा सी ए पी एम और A P T. The next question is the money receivable in the future, जो भी मनी हमें रिसीव होता है फ्यूचर में is dash then the money receive today, वो क्या होता है हमारे आज के समय जो हम रिसीव कर रहे हैं। लेस वैल्यूएबल मीन्स कम वैल्यूएबल होता है, मोर वैल्यूएबल ज़्यादा, लास्ट वैल्यूएबल या इक्वल वैल्यूएबल। तो जो मनी हमें रिसीव होता है फ्यूचर में वो क्या होता है, लेस वैल्यूएबल होता है देन द मनी आज, आज हम उस किसी मनी को रिसीव करते हैं तो लेस वैल्यूएबल हो जाएगी। ज़रूरत आज आपको है तो आज के लिए उस वैल्यू की मनी की वैल्यू होगी, कल उसकी तो लेस वैल्यू हो जाएगी ना, कल आपका काम हो जाएगा तो उसकी वैल्यू क्या घटेगी नहीं, घट जाएगी। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, लेस वैल्यूएबल होता है। जो फ्यूचर में हमें मिलेगा वो लेस वैल्यूएबल होगा, अगर हमें आज मिले तो उसकी वैल्यू ज़्यादा होती है। Interest paid means earn on both the original principal borrowed means lent and previous interest earned is often referred to as. जो इंटरेस्ट हमने पे किया मीन्स अर्न किया और बोथ द ओरिजिनल प्रिंसिपल, जो दोनों है हमारा ओरिजिनल प्रिंसिपल पे बोरो किया गया था, ठीक है, एंड प्रीवियस इंटरेस्ट, और जो प्रीवियस इंटरेस्ट था वो अर्न हुआ, उसको हम क्या रेफर करते हैं, हमारा ओरिजिनल प्रिंसिपल बोरोड क्या होता है, ये एक इंटरेस्ट पेड होता है जब हम केवल वहाँ पर जो परसेंट होता है वो लेंड किया जाता है, लिया जाता है, उसको हम सिंपल इंटरेस्ट के फॉर्म में देते हैं, मीन्स कि एस आई के फॉर्म में। तो क्या होगा यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू पर, इसको प्रेजेंट वैल्यू कहते हैं, सिंपल इंटरेस्ट कहते हैं, या फ्यूचर वैल्यू कहते हैं, या फिर कंपाउंड इंटरेस्ट। तो हम इसको क्या कहते हैं, कंपाउंड इंटरेस्ट कहते हैं, ठीक है। The next question is interest paid and dash, uh, interest paid on only the original principal borrowed is often referred to as.
यहाँ आंसर हो जाएगा हमारा एस आई। यहाँ पे हम इंटरेस्ट पेड कर रहे हैं लेकिन केवल ओरिजिनल प्रिंसिपल बोरोड पे, इसको हम क्या कहते हैं, सिंपल इंटरेस्ट कहते हैं। प्रेजेंट वैल्यू नहीं कहते, फ्यूचर वैल्यू नहीं कहते, कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं कहते, सिर्फ क्या कहते हैं हम इसको, सिंपल इंटरेस्ट कहते हैं। तो आंसर हो जाएगा हमारा simple interest. Rule of 72, अब ये रूल ऑफ 72 क्या होता है? रूल ऑफ 72 एक सिंपल वे है ताकि हम जान सके, डिटरमाइन कर सके कि कितना लॉन्ग कोई इन्वेस्टमेंट है लिया गया है टू डबल, ताकि वो डबल हो सके given a fix annual rate of interest, जो भी हमारा एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट वहाँ पे फिक्स किया गया है उस पर। By dividing 72 by the annual rate of, यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, 72 को आप डिवाइड कर सकते हो किससे, जो हमारा एनुअल रेट ऑफ रिटर्न होता है, ठीक है, ताकि आप इसको इंटरेस्ट रेट्स को जान सको। तो क्या होगा, डबलिंग, मल्टीप्लाइंग, डिवाइडिंग या ऑल ऑफ अबव। तो हमारा क्या हो जाएगा आंसर, डबलिंग, क्योंकि ये क्या करता है, डबल कर देता है। जो वहाँ पे fix annual rate rate of rate of return दिया रहता है ना, रूल ऑफ 72 के तहत क्या होता है, वो डबल कर दिया जाता है। Require for doubling a price amount, जो भी हमारा प्रिंसिपल अमाउंट होगा उसको डबल कर दिया जाएगा अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट रेट जो है वो जानता है। The fixed deposit scheme of Naga Nagarjuna bank offer 10% interest. यहाँ पे फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम की गई है नागार्जुना बैंक में, जो ऑफर कर रही है 10% interest for 3 year deposit, 3 साल अगर आप डिपॉजिट करते हो तो। If the compound is done, अगर उसका कंपाउंड किया जाए सेमी एनुअली मीन्स 6 महीने पे, then effective annual interest rate is, तो हमारा इफेक्टिव एनुअल रेट इंटरेस्ट क्या होगा, 10%, 10.25%, 10.38% या 10.50%। तो आप यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट लगाओगे तो यहाँ पे एनुअल इंटरेस्ट रिटर्न आ जाएगा आपका 10%। Mister Pandit expected to receive from his friend an amount of 2000 per annum. जो हमारा यहाँ पंडित है वो अपने दोस्त से एक्सपेक्ट करता है कि वो रिसीव करेगा अमाउंट 2000 पर एनम पे 10 साल के लिए। If he required rate of return, अगर वो रिक्वायर करता है कि उसको 12% पर एनम रिटर्न मिले, what is the present value of these cash inflow, तब उसकी प्रेजेंट वैल्यू क्या होगी कैश इनफ्लो की। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, 20,000, 15,000, 11,300, 10,500। तो आंसर हो जाएगा हमारा 11,300। जब आप यहाँ पे प्रेजेंट वैल्यू फाइंड करोगे तब।
The field of finance is closely related to the field of, यहाँ पे जो फाइनेंस का फील्ड है वो किससे क्लोजली रिलेटेड है, किस फील्ड से? Statistics and economics, statistics and accounting, economic and accounting, accounting and comparative return analysis. अब जो हमारा स्टैटिक्स है, स्टैटिक्स क्या है? ये डिसिप्लिन है जो कंसर्न होता है हमारे कलेक्शन, ऑर्गेनाइजेशन, एनालिसिस, इंटरप्रिटेशन और प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा से। इकोनॉमिक जो है वो सोशल साइंस है जो स्टडी कराता है हमारे प्रोडक्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, कंजम्पशन और गुड सर्विस के बारे में। अकाउंटिंग एक सिस्टम ऑफ रिकॉर्डिंग है, समराइज करना बिजनेस के जो भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन एनालाइज करना, वेरीफाई करना, रिपोर्ट करना और इसका रिजल्ट, ठीक है। Then आता है हमारा रिटर्न एनालिसिस। अब रिटर्न कंपैरेटिव रिटर्न एनालिसिस क्या होता है? ये एक स्टैटिस्टिकल टेक्निक होता है जो यूज़ किया जाता है फाइनेंस में ताकि हम क्या कर सके, डीकंस्ट्रक्ट कर सके अपने रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट को और साथ ही साथ स्ट्रेटजीज़ को यूज़ कर सके वैरायटी ऑफ, ताकि मेज़र कर सकें हम अपने जो भी एस्टिमेट हमें किया हमने किया उसको जज कर सकें, सिमिलैरिटीज़ और डिसीजंस को देख सकें between one day and another, means कि एक या कई सारों में, ठीक है। तो ये फाइनेंस है किससे रिलेटेड होगा ज़्यादा, इकोनॉमिक्स से और अकाउंटिंग से, क्योंकि यहाँ पे क्या किया जाता है, हमारे प्रोडक्शन से related, distribution, consumption, goods and services से रिलेटेड चीज़ें होती हैं, एक्टिविटी को देखा जाता है, साथ साथ अकाउंटिंग भी पूरा देखा जाता है कि किस तरीके से फाइनेंस का रिकॉर्ड हुआ, पैसे का आना जाना रिकॉर्ड होता है बिजनेस से रिलेटेड। तो ये सारा हमारा किससे रिलेटेड होगा, इकोनॉमिक और अकाउंटिंग से रिलेटेड है। ज़्यादातर क्लोजली रिलेटेड हमारा किस फील्ड से, इकोनॉमिक और अकाउंट से। Dash is concerned with the acquisition, financing and management of asset with some overall goods in mind. ये किस चीज़ से कंसर्न करता है? जब यहाँ पे एक्विजिशन होता है फाइनेंस का और मैनेजमेंट के एसेट्स का with some overall goal, goal in mind, जब वहाँ पे ओवरऑल गोल होता है माइंड के अंदर तब। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, फाइनेंस को मैनेज करना, प्रॉफिट मैक्सिमाइज, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन करना, एजेंसी थ्योरी और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये चार ऑप्शंस में से हमारा कोई एक जो है वो कंसर्न होता है कि हम अपने फाइनेंस को एक्विजिशन करें, मीन्स कि अधिग्रहण करें, ठीक है। तो ये हमें बताएगा, जैसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट, फाइनेंस से रिलेटेड जितने भी मैनेजमेंट होंगे वो कंसर्न होता है हमारे एक्विजिशन, फाइनेंसिंग और मैनेजमेंट ऑफ एसेट्स की, कैसे एसेट्स को मैनेज करना है, कैसे अपने फाइनेंस को एक्विजिशन करना है उसका, कैसे उसका परचेज वगैरह देखना है, सारी चीज़ें जो कि हमारे ओवरऑल गोल को माइंड में रखते हुए किया जाता है कि पूरे बिजनेस का क्या गोल है बेसिकली, उससे रिलेटेड सारी चीज़ें माइंड में रखते हुए हम अपने फाइनेंस का एक्विजिशन करते हैं और मैनेजमेंट भी करते हैं अपने एसेट्स का।
देन आता है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना। एजेंसी थ्योरी ये एक प्रिंसिपल होता है जो यूज़ किया जाता है कि हम कैसे एक्सप्लेन करते हैं, अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करते हैं। In the relationship between business principle, जो रिलेशन बिटवीन होता है किसके, प्रिंसिपल्स और एजेंट्स के बीच में, वो हमारा एजेंसी थ्योरी बताता है। देन आता है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो भी हमारी सोसाइटी से रिलेटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो। तो आंसर हो जाएगा हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट। फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो होता है वो कंसर्न होता है हमारे फाइनेंसिंग के एक्विजिशन और मैनेजमेंट ऑफ एसेट्स। The next question is finance management is the effective and dash of financing resources. Financial management जो है वो क्या होता है, इफेक्टिव होता है और साथ ही साथ फाइनेंसिंग रिसोर्सेज के। क्या होगा हमारा answer? Best application, profitable application means जो हमें प्रॉफिट प्रोवाइड करे, बेस्ट मीन्स सबसे अच्छा, एफिशिएंट मीन्स कि अच्छे से यूटिलाइज कर सके जो भी चीज़ें हैं, या नन ऑफ these. तो financial management is effective and efficient utilization of finance resources. Finance resources जो हमारी अवेलेबल है फाइनेंशियल रिसोर्सेज, उसका इफेक्टिव और एफिशिएंट यूटिलाइज करना, अच्छे से उसका यूज़ करना ही हमारा क्या होगा, फाइनेंशियल मैनेजमेंट कहलाता है। तो efficient utilization is our answer. Then आता है next question, financial management is mainly concern with. जो हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट है वो ज़्यादा मेनली किससे कंसर्न है? Planning, organising, directing, controlling and the financial activity, financial problem of corporate enterprise, management of profit making organisation या balance between return and risk. तो हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो होता है वो प्लान कैसे किया जाए, ऑर्गेनाइज कैसे किया जाए, डायरेक्ट कैसे किया जाए, कंट्रोल कैसे किया जाए हमारे फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ को, ये ज़्यादातर उससे कंसर्न होता है। तो आंसर हो जाएगा हमारा ए। देन है next question, financial management helps in. Financial management किस में हेल्प करता है? Short term planning of company activity, estimating the total fund required and their proper utilization in fixed assets and working capital. Means कि हमारे टोटल फंड को एस्टिमेट करना, उसकी रिक्वायरमेंट को और प्रॉपर उसका यूटिलाइज करना अपने फिक्स एसेट्स का और वर्किंग कैपिटल को अच्छे से यूज़ करना, profit planning of the firm या फिर फर्म की प्रॉफिट का प्लान करना या ऑल ऑफ अबव। तो हमारे एस्टिमेट करना अपने टोटल फंड की रिक्वायरमेंट को और प्रॉपर यूटिलाइजेशन करना अपने फिक्स एसेट्स और वर्किंग कैपिटल का, ये हमारा फाइनेंशियल मैनेजमेंट इसमें हेल्प करता है। Next question is basic objective of financial management is. हमारे सबसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट का बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या होता है? फाइनेंशियल प्लानिंग, कि फाइनेंस का क्या प्लानिंग करें, वेल्थ मैक्सिमाइज, ज़्यादा से ज़्यादा वेल्थ मीन्स हमारे जो भी कैपिटल होंगी उसको मैक्सिमाइज करें, या फिर प्रॉफिट मैक्सिमाइज, सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कमाएं, या बोथ बी एंड सी। तो आंसर हो जाएगा हमारा both B and C. Financial management का बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि वेल्थ मैक्सिमाइज करें और प्रॉफिट मैक्सिमाइज करें।
The next question is dash is concern with the maximization of the firm earning after taxes. क्या चीज़ कंसर्न होता है हमारे कि फर्म का, um, अर्निंग को मैक्सिमाइज करे टैक्स को पे करने के बाद। शेयर होल्डर वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, अपने जो भी हमारे कंपनी के अंदर शेयर होल्डर होंगे उनकी कैपिटल मीन्स वेल्थ को, अ, बढ़ाना, या प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन फर्म की प्रॉफिट को बढ़ाना, स्टेक होल्डर की मैक्सिमाइजेशन जो भी हमारे स्टेक होल्डर होते हैं उनका मैक्सिमाइजेशन करना, या फिर ईपीएस मैक्सिमाइजेशन। तो स्टेक होल्डर मैक्सिमाइजेशन क्या होता है? ये स्टेक होल्डर जो वो हमारे इंडिविजुअल होते हैं या ग्रुप होते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के जो डायरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं और साथ ही साथ ये इनडायरेक्टली अफेक्ट करते हैं हमारे प्रोजेक्ट, प्रोडक्ट, सर्विस या एंटरप्राइज को, ठीक है, वो हमारे स्टेक होल्डर होते हैं। देन आता है ईपीएस मैक्सिमाइजेशन। ईपीएस मैक्सिमाइजेशन हमें इंडिकेट करता है, ईपीएस हमें इंडिकेट करता है कि कितना मनी हमारी कंपनी में बन रहा है हर शेयर से फॉर ऑफ इट्स स्टॉक, उसके जो भी स्टॉक्स हैं, is widely use to metrics for estimating a corporate value, जिसका यूज़ किया जाता है ज़्यादातर उसको अपने कॉर्पोरेट वैल्यू को एस्टिमेट करने के लिए। तो आंसर हो जाएगा प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन जो होता है वो कंसर्न होता है कि फर्म की जो भी अर्निंग है उसको मैक्सिमाइज किया जाए आफ्टर टैक्सेस, टैक्स को पे करने के बाद। Next question is dash is concern with the maximization of a firm stock price. क्या चीज़ है जो कंसर्न है फर्म के स्टॉक प्राइस को मैक्सिमाइज करने से? Share holder wealth maximization, profit maximization, stake holder wealth maximization या ईपीएस मैक्सिमाइजेशन। तो हमारा हो जाएगा शेयर होल्डर के वेल्थ को मैक्सिमाइजेशन, ये कंसर्न होता है with the maximization of a firm stock price. अगर मैक्सिमाइज करेंगे अपने स्टॉक के प्राइस को तो ऑटोमेटिकली शेयर होल्डर के वेल्थ भी मैक्सिमाइज हो जाती है। Profit maximization is also called, profit maximization को हम और क्या कहते हैं? Market for expansion, economic welfare, working capital strategy या cash per share maximization. Market for expansion means कि जो मार्केट हम एक्सपेंड करते हैं वो, या फिर इकोनॉमिक वेलफेयर, ये एक ब्रांच ऑफ इकोनॉमिक है जो यूज़ किया जाता है कि हम माइक्रो इकोनॉमिक को टेक्निक का यूज़ करके अपने जो भी एग्रीगेट लेवल है उसको इवेलुएट करें। वर्किंग कैपिटल, जो हमारी वर्किंग कैपिटल है उसकी स्ट्रेटजीज पे, या कैश पर शेयर, जो भी हमारा कैश पर शेयर होता है उसको मैक्सिमाइज करना। तो आंसर हो जाएगा कि profit maximization is also called cash per share maximization, जो भी हमारा कैश है उसका पर शेयर को मैक्सिमाइज करना और बढ़ाना। तो ये एमसीक्यूज यहीं फिनिश होते हैं। अगर आपको कोई भी क्वेरीज होंगी तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much.